हमारे miatoll यानी poco m2 pro के लिए एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है MIUI का, जो कि हमारा miuisr edition है। और ये रोम काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है हमारे Mi 11X device के लिए और उसी से ये पोर्ट होकर हमारे डिवाइस के लिए आ गया है। तो आपके पास अगर Redmi का Note 9s, Note 9 Pro या Note 9 Pro Max या poco m2 pro के अलावा Redmi का Note 10 lite device है तो उसमें ये सेम रोम इंस्टॉल कर पाओगे और जो चेंज मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ ना वो सारे चेंज आपको देखने को मिलेंगे आपके अपने डिवाइस के अंदर। तो चलिए फाइंड आउट करते हैं कि क्या कुछ यहाँ पे हमें नया देखने को मिलता है, कितना अच्छा परफॉर्मेंस वगैरह है और भाई इसे यूज करना चाहिए या फिर नहीं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और सपोर्ट के लिए शेयर जरूर करें। सबसे पहले अगर आपको ये वॉलपेपर चाहिए जो कि मैं अप्लाई कर रखा हूँ तो इसे मैंने काफ़ी टाइम पहले telegram पे शेयर किया था, आप वहाँ से डाउनलोड कर पाओगे। अगर हम इसके अबाउट की बात करें यानी माई डिवाइस की, तो यहाँ पे MIUISR 13 Y अभी 22.3.23 देखने को मिलता है, जो कि लेटेस्ट बीटा पे रन कर रहा है। इसके बाद कोई अपडेट नहीं आया है, तो उसी के ऊपर आपको ये दिखाई दे रहा है। डिवाइस में पिक्सल लिखा हुआ मिलता है, तो इसे आप इग्नोर करके चलना, क्योंकि आप यहाँ पे एडिट कर सकते हो, जो कुछ भी आपको डालना है डाल सकते हो। बाकी सपोर्टेड डिवाइस का तो नाम मैंने आपको बता ही दिया है। यहाँ पे आपको Android 12 देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और सिक्योरिटी पैच आपको 3 मंथ का दिखाई देता है, जो कि बिल्कुल यहाँ पे लेटेस्ट निकल के सामने आता है। बाकी बैक की ओर आते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है जो कि हमारा कर्नल वगैरह है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि प्रीफी यूज किया गया है, जो कि हमारा ऑफिशियल वाला ही है। यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन पे जो वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन देखने को मिलता है वो चीज़ें मिसिंग दिखाई देगी। ये मैंने पर्सनली नोटिस किया कि भाई होता है बाकी मोडेड और पोर्ट रूम के अंदर, बट यहाँ पे नहीं है। डिस्प्ले के अंदर आपको देखने को मिलता है एंटी फ्लिकर, जो कि हमारे इस डिवाइस के लिए ज़रूरत है नहीं, क्योंकि अमोलेड वगैरह तो है नहीं, बट यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। तो इसका कुछ खास एडवांटेज आपको शायद ही देखने को मिलेगा। बाकी रीडिंग मोड वगैरह आपका वर्किंग है, इनमें कोई दिक्कत नहीं आता। साउंड पैनल भी अच्छे से काम कर रहा है। और यहाँ पे आपको MIUI का लॉन्चर देखने को मिलता है, जिसकी वजह से MIUI का होम सेटिंग है, ना कि पोको का। और मैं भी फिलहाल पोको का डिवाइस यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगा। स्वाइप पे आपका गूगल असिस्टेंट तो यहाँ पे दिया गया है, बट इसका ए पी के अपडेटेड नहीं है, तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे तो वो आपको वर्किंग देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे आपको सर्च बार प्रोवाइडर देखने को मिलता है, टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे नंबर ऑफ फोल्डर के अंदर कितने आइकन नजर आने चाहिए वो आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पे जो ऐप्स के नेम होते हैं ना वो स्क्रॉल होते हुए दिखाई देने चाहिए, फिर नॉर्मल तरीके से वो आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे रिमूव कर सकते हो लॉकिंग एंड अनलॉकिंग एनिमेशन को, तो भाई हम रिमूव क्यों करेंगे, हमें तो ये चाहिए होता है, जो कि पोको ने ऑलरेडी रिमूव करके रख रखा है। बाकी यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लोज फोल्डर है, इन्फिनिटी स्क्रॉल वगैरह देखने को मिल जाएगा। तो ये कैसे काम करता है तो आप देख सकते हो यहाँ पे लॉकिंग अनलॉकिंग के अलावा यहाँ पे ऐप्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग का भी फुल एनिमेशन दिखाई देता है। और लॉक अनलॉक करते हैं तो एनिमेशन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो बैकग्राउंड यहाँ पे दिखाई देता है। कोई भी एप्लीकेशन को अगर हम ओपन करके क्लोज करते हैं तो यहाँ पे आप देख पाओगे बैकग्राउंड है जो हमारा ब्लर इफेक्ट चला गया। और यहाँ पे आप देख सकते हो तीन ही आइकन दिखाई दे रहे हैं क्योंकि रो कम है, अदरवाइज ज़्यादा एप्लीकेशन होते हैं ना इसके अंदर तो चार आइकन नजर आते हैं एक साथ। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देता है। बाकी रही इन्फिनिटी स्क्रॉल की, तो आप देखो इधर मैं अगर स्लाइड करता हूँ तो ये वापस होम स्क्रीन पे आ जाता है, यानी लास्ट पेज से मैं दोबारा स्लाइड करूँगा तो वापस ये होम स्क्रीन पे स्वाइप हो जा रहा है। तो ये हमारा इन्फिनिटी स्क्रॉल है जो कि काम करता है। बाकी हम फिर से अगर सेटिंग अंदर इन करते हैं, जो कि ये रहा हमारा सेटिंग, तो आप देख सकते हो किस तरीके से ये अपेयर हो रहा है। यहाँ पे छोटा सा इशू है स्मूथनेस को लेके, क्योंकि जब भी हम बैकग्राउंड से वापस उस ऐप के ऊपर जाते हैं ना तो थोड़ा सा अलग सा टाइम लगता है लोड होने में, जो कि I think कि थोड़ा लंबा यूज करने के बाद ठीक हो जाएगा या फिर नेक्स्ट अपडेट का हमें वेट भी करना पड़ सकता है। बाकी यहाँ पे आपको वही नॉर्मल से कस्टमाइजेशन वगैरह देखने को मिलते हैं, जिसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, और फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपको वर्किंग देखने को मिल जाएगा। रही बात बैटरी, तो जितना भी मैंने यूज़ किया उसके हिसाब से मुझे बैटरी ठीक लगा है, कुछ खास ज़्यादा डाउनग्रेड तो देखने को नहीं मिला, तो ओवरऑल मैं कहूँगा यहाँ पे सही है। एडिशनल के अंदर आपको 100 मोड तो देखने को मिलता है, जो कि हर बार Android 12 में देखने को मिला ही और मैंने आपको बताया ही है, और ये पहले से और काफ़ी अच्छा हो चुका है और काफ़ी अच्छे से काम भी कर रहा है। यहाँ पे हमारा जो विजेट सपोर्ट है वो देखने को मिलता है, बट थोड़ा एडवांस लेवल का नहीं है, क्योंकि यहाँ पे प्लस का साइन नहीं है, बस ये दो चार ऑप्शन है, तो इन्हीं में से आपको यूज़ करना है, बाकी एक्स्ट्रा आप ऐड यहाँ पे नहीं कर पाओगे, तो ये छोटी सी कमी लगी। But don't worry, home screen पे आपको फुल सपोर्ट मिल जाता है विजेट्स वगैरह का, तो जितना आप विजेट्स चाहो यूज़ करना यूज कर सकते हो। लेकिन एक और छोटी सी कमी यहाँ पे मुझे ये भी देखने को मिलेगी, जब भी मैं कोई एप्लीकेशन वगैरह को ऐड करता हूँ ना, तो यहाँ पे दिखाता है भाई आप उसे परमिशन दो यहाँ पे थीम के सेटिंग में जाके, तो ये मैंने बहुत कुछ चेकआउट किया है, लेकिन कहीं पे भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो I think रोम का ही इशू हो सकता है या फिर कुछ हो जो मुझे नहीं पता चल पा रहा है। तो अगर आपको पता चले तो आप बताना, क्योंकि ये तो मुझे पता है ये एक दो और फ़ोन में ऐसे आते हैं बट वहाँ पे फिक्स हो जाता है थीम स्टोर को ओपन करके परमिशन वगैरह देने के बाद। बट यहाँ पे मैंने सब कुछ करके देखा फिर भी यहाँ पे ये ऐड नहीं हो रहा, तो कुछ कुछ विजेट्स में थोड़ा सा दिक्कत ये कर रहा है। बाकी जैसे कि आप देख सकते हो मैंने दो तीन विजेट्स यहाँ पे ऐड कर रखे हैं, तो वो हमारा काम करता है। अगर हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग के अंदर इन करते हैं तो यहाँ पे जो आपको सेटिंग देखने को मिलता है फ्रेम रेट का, वो आपको 60 देखने को मिल जाता है, जो कि सही है, कोई दिक्कत नहीं है। साथ ही साथ आप अगर कैमरा यूज करते हो तो आपको कैमरा फुल्ली वर्किंग देखने को मिलेगा, इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाला। अगर आपका 64 है तो 64 रहेगा, 48 है 48 रहेगा, 108 है तो वो देखने को मिलेगा। यहाँ पे गिल्च वगैरह भी है, देख सकते हो, तो ये आपको ठीक ठाक देखने को मिलता है। बट किसी किसी डिवाइस के अंदर जैसे कि 64 या 48 है, वो आपका प्रॉपर शायद काम ना करे, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा गिल्च वगैरह है, लेकिन जो नॉर्मल कैमरा सेटअप वगैरह ना वो आपको वर्किंग देखने को यहाँ पे मिल जाता है। अगर यहाँ पे मोर पे आते हैं और डिटेल्स के ऊपर जाते हैं तो आप देखते हो seven point seven zero M B का ये साइज देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे फोटो क्वालिटी काम कर रहा है, बट 108 दिखा रहा है जो कि एक फॉल्स है। उसके बाद मोड पे आते हैं तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि प्रोटेक्टिव का, एडजस्ट का, वॉलपेपर का, रीनेम का, गूगल लेंस वगैरह का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। बाकी स्काई फिल्टर्स वगैरह भी आपको यहाँ पे दिखाई देते हैं, तो इनमें कोई दिक्कत नहीं आता। यहाँ पे आपको एम आई फिट देखने को मिल जाता है, जो कि हेल्थ ऐप को रिप्लेस कर दिया गया है कुछ टाइम पहले ही, तो health app tata bye bye हो गया, उसके जगह आपको एम आई फिट देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे एक यहाँ पे लीवर 2, तो ये I think वेंस्ट का रिप्लेस वर्जन है मेरे ख्याल से जहाँ तक, लेकिन ऐसे ही ओके ओके टाइप का है, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट आपको मिलेगा, तो भाई यूज करो मत यूज करो, ये आपकी मर्जी होने वाली है। यहाँ पे जो गेम टर्बो है ना, इसका लुक चेंज कर दिया गया है।
तो एक नए लुक से ये ओपन होके आता है सामने, जो कि मैंने आपको पहले भी बता रखा है ये कैसे काम करता है, इसके ऊपर मैंने डेडिकेटेड वीडियो दिया था जो कि मेरे मेन चैनल के ऊपर था। तो यहाँ पे आते हैं हम गेम टर्बो के ऊपर। तो आपको पता है कि poco m2 pro को अभी तक वॉइस चेंजर नहीं मिला, लेकिन इस पोर्ट के अंदर आपको वॉइस चेंजर का सपोर्ट मिलता है जो कि फुल्ली काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आता। साथ ही साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है इसका नया लुक गेम टर्बो का, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो टर्बो है, और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है परफॉर्मेंस वायलेंस वगैरह। तो यहाँ पे जैसे हम टैप करेंगे ना तो यहाँ पे जो गेम टर्बो है ना उसका कलर चेंज हो जाता है जैसा होगा उसके हिसाब से। तो यहाँ से ये चीज़ आप यहाँ पे बूस्टअप कर पाओगे, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। लेकिन ये गेम टर्बो कितना परफॉर्मेंस को बूस्ट कर पाता है, चलिए उसके ऊपर भी नज़र डालते हैं और बाकी फ़ोन के ओवरऑल परफॉर्मेंस के ऊपर भी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एल का सपोर्ट हमें मिल जाता है, तो अमेजन प्राइम नेटफ्लिक्स में ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं आने वाला। और ये हमारा सिंगल और मल्टी कोर, जो कि काफ़ी सही मैं कहूँगा। और यहाँ पे भाई जो पिक्सल स्टोरेज है ना, जैसे कि बताया गया कि इसमें पिक्सल स्टोरेज अनलिमिटेड मिलता है, बट मैं थोड़ा सा कन्फ्यूज हूँ क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ आता है backing up from Pixel is free and unlimited, लेकिन यहाँ पे आप देखोगे लिखा हुआ है backing up from the Pixel is free and unlimited, जिससे लगता है कि भाई हाँ यहाँ पे स्टोरेज अनलिमिटेड रखा गया है। लेकिन दूसरे अंदर मैं ओपन करता हूँ तो यहाँ पे फिफ्टीन जी बी है जो साइज दिखा देता है और फिर से यहाँ पे अनलिमिटेड लिखा हुआ है। तो थोड़ा सा मैं कन्फ्यूज है इसके बारे में कि अनलिमिटेड है या फिर नहीं है, तो आपको कुछ आइडिया हो तो बता देना, क्योंकि बाकी में तो साफ साफ पता चलता था, बट यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन है। बाकी यहाँ पे जो अन टू टू रिजल्ट आया है वो भी मैं कहूँगा काफ़ी अच्छा है। इस बार जीपीयू ने काफ़ी अच्छा रिजल्ट शो किया है, हर बार ये ब्लैंक रहता था तो काफ़ी डाउन आता था, बट सही है, जिसमें आप देख पाओगे बैटरी और हीटिंग दोनों ओवरऑल काफ़ी अच्छे निकल के आते हैं। यहाँ पे मैंने स्टैंड बाय बैटरी ड्रॉप भी चेक किया है, जो कि आप देख सकते हो थर्टी सिक्स परसेंट पे मैंने लेफ्ट किया था। टाइमिंग है जो टेन थर्टी नाइन है और यहाँ पे सिम कार्ड वगैरह भी डला हुआ है। और जब मैं इसे मॉर्निंग में चेकआउट करता हूँ ना तो यहाँ पे थर्टी सिक्स से थर्टी फोर आ चुका है, यानी फुल नाइट में ओनली टू परसेंट का बैटरी ड्रॉप हुआ है और टाइमिंग है जो सिक्स फिफ्टी एट है और सिम कार्ड वगैरह डला हुआ है। तो फुल नाइट में ओनली टू परसेंट बैटरी ड्रॉप हुआ, जो कि मुझे लगा कि भाई काफ़ी सही है, ज़्यादा ड्रेन देखने को नहीं मिलता। और ये है हमारा सी पी यू टोटल जो कि नाइन्टी फोर का गया है, जिसमें मिनिमम काफ़ी डाउन है और मैक्स वगैरह देख ही सकते हो। उसके बाद मैंने गेम टर्बो में डाला और फिर से चेक किया तो कोई खास इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिला, जो कि 93 का 93 ही दिखाई देता है। तो ओवरऑल मैं यहाँ पे कहूँगा भाई मिनिमम थोड़ा सा इंप्रूव हुआ, बट कोई खास ज़्यादा एडवांटेज यहाँ पे नहीं मिला। बाकी यहाँ पे आपको नया वाला गेम टर्बो मिल जाता है जो कि मैंने बता दिया। और गेमिंग में आपको यहाँ पे 90 एफपीएस वगैरह देखने को नहीं मिलता, तो ये चीज़ मुझे थोड़ी सी कमी लगी, क्योंकि जो हमारा मी इलेवन एक्स के लिए ये जो एस आर एडिशन है वहाँ पे 90 एफपीएस अनलॉक देखने को मिलता था, तो यहाँ पे छोटा सा कमी लगा। तो आपका नॉर्मल सा गेम प्ले होने वाला है, कुछ खास एक्स्ट्रा एडवांस लेवल का यहाँ पे नहीं होगा। तो इस बार का जो एस आर एडिशन आया है ना इस डिवाइस के लिए, ये ठीक ठाक है, उतना ज़्यादा नहीं है मज़ेदार जितना कि हमारे मी इलेवन एक्स के लिए होता है। तो ओवरऑल मैं कहूँगा कि बाकी अदर जैसे पोर्ट आते हैं ना सेम उसी के तरह है, कोई खास ज़्यादा यहाँ पे एडवांस भी नहीं है, तो कुछ खास ज़्यादा यहाँ पे प्रॉब्लम भी नहीं है। तो बीच बीच का है, तो आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो या फिर आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। नेक्स्ट अगर कोई अपडेट आता है तो वीडियो लेके मैं आ जाऊंगा, बस उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और यहाँ पर रही बात सेफ्टी नेट वगैरह की बात की, अगर आप इसे इंस्टॉल करते हो तो सेफ्टी नेट क्या रहता है, बैंकिंग ऐप वगैरह का हाल, तो डिवाइस सर्टिफाइड नहीं है, यानी बैंकिंग ऐप का को आपको यूज करने में दिक्कत आएगा, पहले से फिक्स करना पड़ेगा तभी आप यूज कर पाओगे, अदरवाइज भाई आपको प्रॉब्लम पता ही है। और फ्लैशिंग गाइड वही आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिल जाएगा, जिसे चेकआउट करके इसे फ्लैश कर लेना। So thanks for watching, bye bye.